नमस्कार दोस्तों, धोरा क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो सेशन में हम बात करेंगे NSUT या कह सकते हैं NSIT recruitment 2021 के एग्ज़ाम को लेकर। दोस्तों, आप सभी को पता होगा नेताजी सुभाष यूनिवर्सिटी की तरफ से एक रिक्रूटमेंट आपको देखने को मिली थी, जिसमें लगभग सात से आठ प्रकार की पोस्ट थी। अभी बेसिकली मैं बात करूंगा LDC, stenographer, store keeper, head clerk और UDC की पोस्ट के बारे में। बहुत सारे बच्चे लगातार मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर रहे थे कि सर जो NSIT की रिक्रूटमेंट आई है उसके एग्ज़ाम के बारे में बताइए, क्योंकि कहीं पर भी हमें किसी प्रकार की जानकारी नहीं मिल पा रही है। दोस्तों, सिलेबस को लेकर तो अपडेट कर दिया है NSIT ने, एग्ज़ाम पैटर्न को लेकर और एग्ज़ाम शेड्यूल को लेकर चीज़ें अभी तक क्लेरिफाई नहीं की है। तो बहुत सारे लोगों के लगातार सवाल आ रहे थे, कुछ सवाल मैं आपके लिए लेकर आया हूँ जिसमें एग्ज़ाम पैटर्न को लेकर बहुत सारे बच्चे टेंशन में हैं। नंबर ऑफ क्वेश्चन यानी एग्ज़ाम में कितने सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं, एग्ज़ाम में आपको कितना समय मिलेगा पेपर सोल्व करने के लिए, और नेगेटिव मार्किंग रहेगी या फिर नहीं रहेगी। अब देखिए दोस्तों, ये जितनी भी पोस्ट आपके सामने है, LDC, steno, store keeper, head clerk, UDC, इनमें से आप अगर किसी भी पोस्ट के लिए जा रहे हैं तब आपके लिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इन सभी का जो सिलेबस है वो दोस्तों सेम होने वाला है। सिलेबस के ऊपर डिस्कस करूंगा, साथ में एग्जाम पैटर्न के बारे में बता दूंगा, स्मार्ट तरीके से आप कैसे एग्जाम को क्रैक कर सकते हो। दोस्तों अच्छी बात क्या है, अच्छी बात यह है कि इस रिक्रूटमेंट में मात्र साठ हज़ार फॉर्म भरे गए हैं, ओनली साठ हज़ार फॉर्म भरे गए हैं, और टोटल इसमें सात से आठ प्रकार की पोस्ट रहने वाली है। पांच पोस्ट मैंने यहाँ पर लिख दी है पहले से ही, कुछ और टेक्निकल पोस्ट भी है इसके अंदर, उनका जिक्र मैं इस वीडियो में नहीं करने वाला हूँ। साठ हज़ार का कंपटीशन कोई भारी नहीं है, कोई बच्चा डेडिकेशन के साथ तैयारी करता है तो डेफिनेटली वो सिलेक्ट हो जाएगा। तो LDC, steno, store keeper, head clerk, UDC अगर आप बनना चाहते हैं तो आप अभी से डेडिकेशन के साथ में तैयारी कर शुरू कर दीजिए, क्योंकि ऐसी खबर आ रही है कि अब इसका एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा जल्द से जल्द। अब बात करते हैं इसके एग्ज़ाम पैटर्न को लेकर। एग्ज़ाम पैटर्न की बात आप तभी समझ पाओगे जब आप इसके सिलेबस को एक बार अच्छे से देख लोगे। देखिए, इसका जो सिलेबस है, इन सभी पोस्ट का जो सिलेबस है वो सेम रहेगा, बस लेवल ऑफ एग्ज़ाम है थोड़ा अलग होगा। जैसे LDC, स्टेनो, स्टोर कीपर की पोस्ट के ऊपर जो एग्ज़ाम होगा वो टेन प्लस टू लेवल का होने वाला, यानी बारहवीं लेवल का होगा। लेकिन जो हेड क्लर्क और UDC का एग्ज़ाम होगा वो आपका ग्रेजुएशन लेवल का होगा, ठीक है। ये दोनों एग्ज़ाम ग्रेजुएशन लेवल के होंगे, बाकी टेन प्लस टू लेवल के एग्ज़ाम होंगे। टेन प्लस टू के अंदर जो लेवल रहेगा वो सीबीएसई बोर्ड के अकॉर्डिंग होगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। अब इसका सिलेबस दिखाऊं फिर बात करता हूं कि कैसे आपसे एग्ज़ाम लिया जाएगा। यहाँ पर जो सिलेबस है वो LDC का है, लेकिन मैंने चेक कर लिया है आराम से, सबका सिलेबस सेम रहेगा। LDC, UDC, stenographer, store keeper और साथ में जो है हेड क्लर्क, इन पांच पोस्ट के लिए। सबसे पहले इसमें जो पार्ट वन दे रखा है इसमें क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, क्वांट आएगी। इसके बाद में रीजनिंग एंड इंटेलिजेंस के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसकी PDF मैं आपको टेलीग्राम के साथ में शेयर करूंगा, तो वहां से आप डाउनलोड कर लेना। टेलीग्राम का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। इसके बाद में आएगा general study, current affairs and general knowledge. यहाँ पर क्लियर मेंशन है कि Current Affairs के काफ़ी सवाल आपसे पूछे जाएंगे। इसके बाद में इंग्लिश के सवाल पूछे जाएंगे, लैंग्वेज में हिंदी इसके अंदर नहीं रहने वाली है। इसके बाद में बेसिक ऑफ कंप्यूटर यानी कंप्यूटर के सवाल आप लोगों से पूछे जाएंगे। देखिए टोटल यहाँ पर पांच पार्ट के अंदर आपका एग्जाम डिवाइड होना है, ठीक है। ऐसे में अगर हम बात करें कि एग्ज़ाम का पैटर्न क्या रहेगा, तो आपके एग्ज़ाम में टोटल पांच सेक्शन बने हुए होंगे। प्रत्येक सेक्शन के अंदर ट्वेंटी क्वेश्चन होंगे मेंशन, यानी हर सेक्शन में बीस सवाल आपसे पूछे जाएंगे। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन हो जाएंगे हंड्रेड, ठीक है। टोटल मार्क्स भी हो जाएंगे हंड्रेड। टोटल टाइम आपको इसमें दिया जाएगा नाइन्टी मिनट, यानी एक घंटा तीस मिनट। और नेगेटिव मार्किंग इसके अंदर रहेगी ज़ीरो पॉइंट टू फाइव की, ठीक है, ज़ीरो पॉइंट टू फाइव की इसमें नेगेटिव मार्किंग रहेगी। ये तो आपके सवालों के जवाब हो गए। स्मार्ट तरीके से आप इस एग्ज़ाम को कैसे क्रैक कर सकते हो, इसका फॉर्मूला मैं आपको बता देता हूँ। देखिए दोस्तों, ये जो सिलेबस है ये भारी भरकम है देखने में, लेकिन अगर आप अपनी पसंद के हिसाब से सेक्शन वाइज स्टडी करते हैं तो आप डेफिनेटली एग्ज़ाम को क्रैक कर लोगे। जैसे बहुत सारे बच्चों का क्वांट अच्छा होता है, तो कोशिश कीजिए कि क्वांट में ट्वेंटी आउट ऑफ नाइनटीन लेकर आए, ठीक है। जिनका अच्छा है मैं उनकी बात कर रहा हूँ, जिनका क्वांट अच्छा नहीं है उनके लिए दूसरा तरीका भी मिल जाएगा। जिनकी रीजनिंग अच्छी है उनको कोशिश करना है ट्वेंटी आउट ऑफ ट्वेंटी या फिर ट्वेंटी आउट ऑफ नाइनटीन मार्क्स लेकर आने की। ये मैं पार्टिकुलर सब्जेक्ट की बात कर रहा हूँ। हर बच्चे का एक सब्जेक्ट ऐसा होता है जिसमें वो आउट ऑफ आउट स्कोर करता है। तो सबसे पहले आपको उसी सब्जेक्ट की तैयारी करनी है जिसमें आपको लगता है कि इसमें मैं आउट ऑफ आउट मार्क्स लेकर आऊँगा। उसके बाद में देखिए बेटा, general studies, current affairs and general knowledge, ये सबको पढ़ना होता है, ये सबके लिए कंपलसरी होता है। इस सेक्शन को आप छोड़ नहीं सकते हो। इसमें क्या होता है दोस्तों, ट्वेंटी क्वेश्चन अगर आपसे पूछे जाते हैं और आप अगर फिफ्टीन तक क्वेश्चन कर लेते हैं तो डेफिनेटली आपकी पॉसिबिलिटी है वो बढ़ जाती है। इसमें ऐसा होता है कि Current Affairs और स्टैटिक के सवाल ज़्यादा पूछे जाते हैं, तो करंट अफेयर और स्टैटिक अगर आप तैयार कर लेते हैं, जो कि कोई बड़ी बात नहीं है, करंट अफेयर और स्टैटिक तैयार करना कोई महाभारत नहीं है, आप तीन से चार दिन के अंदर आसानी से तैयार कर सकते हो।
कैसे करना है ये भी मैं आपको बता दूंगा। इसके बाद में देखिए, इंग्लिश जो सब्जेक्ट है ये अप्रोक्स बच्चों का अच्छा है जिन लोगों ने ये फॉर्म अप्लाई किया है, क्योंकि उन्होंने इंग्लिश को देखा है उसके बाद ही अप्लाई किया है। हिंदी वाले इंग्लिश को देखकर ही अप्लाई नहीं करते थे, इसी वजह से इसमें ओनली साठ हज़ार फॉर्म ही भरे गए हैं। दूसरा कारण था कि इसमें एप्लीकेशन फ़ीस काफ़ी ज़्यादा थी, इस वजह से लोगों ने आवेदन नहीं किया। इसके बाद कहाँ फंसते हैं, कहाँ फंसते हैं, कंप्यूटर में फंस जाते हैं। बहुत सारे लोग बाकी सभी सब्जेक्ट्स में अच्छा करते हैं लेकिन कंप्यूटर में वो अच्छा नहीं कर पाते हैं, इस वजह से उनका सिलेक्शन है वो माइनर मार्क्स के साथ में रह जाता है। तो स्मार्ट स्टडी के मैं आपको तरीके बताऊं तो आपको सबसे पहले अपना खुद का सब्जेक्ट अच्छे अच्छे से तैयार करना है। उसके बाद में आपको Current Affairs, इंग्लिश और बेसिक कंप्यूटर को लेना है। बेसिक कंप्यूटर की तैयारी कहाँ से करोगे और Current Affairs की अच्छी तैयारी कहाँ से करोगे, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। लेकिन पहले आप यहाँ पर देख लीजिए कि एग्ज़ाम का जो लेवल है वो दोस्तों रहेगा टेन प्लस टू का, ठीक है। Ten plus two C B S E examination के अकॉर्डिंग इसका लेवल रहेगा। सभी सवाल एम सी क्यू टाइप में पूछे जाएंगे, ठीक है, सभी सवाल एम सी क्यू टाइप में पूछे जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एग्जाम हेल्पर की तरफ से एक बुक रिलीज़ की गई है Computer Gyan Kosh की, जो कि एकदम Latest UPDATED बुक है। टॉपिक वाइज इसमें सिलेबस है और साथ में एमसीक्यूज भी मेंशन किए हुए हैं। ये book specially LDC, UDC, stenographer, head clerk, assistant, इन लोगों के लिए ही बनाई हुई है। और ये स्मार्ट स्टडी मटेरियल है, मतलब इसकी आप तैयारी करना चाहते हो इस बुक को परचेज करके तो आप इस बुक को आराम से आठ से दस घंटे में तैयार कर लोगे। मात्र आठ से दस, दस घंटे अगर आप डेडिकेशन के साथ देते हो तो इस बुक को आप तैयार कर लोगे। और बेसिक कंप्यूटर के जितने भी टॉपिक होते हैं वो इसके अंदर सारे मेंशन किए हुए हैं। इसके अंदर चार्ट भी दिए हुए हैं, इसके अंदर डायग्राम भी दिए हुए हैं, इसके अंदर एब्रीवेशंस भी दिए हुए हैं, इसके अंदर शॉर्टकट कीज़ भी दी हुई है। साथ में चार्ट बनाकर बहुत अच्छे से इसकी भाषा है वो आपको समझ में आ जाएगी। इसीलिए मैं आपको ये बुक सजेस्ट कर रहा हूँ कि कंप्यूटर के अगर twenty out of eighteen marks लेकर आने हैं आपको तो आप ये बुक परचेज कर लीजिएगा। इसकी प्राइस में मैंने छूट करवा रखी है। इसकी प्राइस वैसे एक सौ पचास है, लेकिन अगर आप परचेज करते हैं तो इसको हंड्रेड रुपये में आप परचेज कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद में मैं आपको बताऊं कि अगर आपको करंट अफेयर एंड स्टैटिक तैयार करना है तो UPDATED जून 2020 तक का स्टैटिक हिंदी में इस बुक में आपको मिल जाएगा। करंट फॉर ऑल यानी सभी एग्जाम्स के लिए Current Affairs है। और इसके अंदर भी अच्छी बात मुझे क्या लगी कि इसमें सभी महत्वपूर्ण एमसीक्यू प्लस व्याख्या दी हुई है, यानी एक्स्ट्रा फैक्ट बताया हुआ है ताकि आपको आसानी से सवाल समझ में आ जाए। अधिकतर पूछे गए सभी टॉपिक इसमें कवर किए गए हैं। योजना, राष्ट्रीय पुरस्कार, अवार्ड, नवीनतम पुस्तकें और लेखक, नोबेल प्राइज, बजट 2020-21, खेल, संगठन, नई नियुक्तियां, राष्ट्रीय सिलसिले, तथ्य और इम्पोर्टेंट दिवस इसके अंदर है। अंतर्राष्ट्रीय संगठन, ओलंपिक, राष्ट्रीय खेल, राष्ट्रमंडल, एशियन खेल, ये सब इसमें शामिल है। प्रमुख कंपनियां, सीईओ, ब्रांड एम्बेसडर और राष्ट्रीय उद्यान, ये सब चीज़ें इसके अंदर है जहाँ से आपको पता है मैक्सिमम सवाल पूछे जाते हैं हर एग्जाम्स में, तो ये भी आप परचेज कर सकते हो। सर कहाँ से परचेज करें, तो दोनों बुक्स का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। वैसे इन दोनों की प्राइस 150 है, लेकिन अगर आप अभी परचेज कर लेते हैं तो आपको ये मात्र 100 रुपीज़ में मिल जाएगी। इस बुक की खास बात यह है कि आप करंट एंड स्टैटिक 2021 को मात्र 10 घंटे में तैयार कर लोगे, मात्र 10 घंटे में आप तैयार कर लोगे। और अगर दोनों बुक्स को आप अच्छे से पढ़ लेते हो तो आपका कॉन्फिडेंस डेफिनेटली बढ़ जाएगा, डेफिनेटली आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा। कॉन्फिडेंस जब अच्छा होता है तो एग्ज़ाम में चीज़ें बहुत अच्छी हो जाती है। तो दोनों को आप परचेज कर सकते हो, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, ठीक है। इसके बाद में दोस्तों जो अगला वीडियो मैं लेकर आऊँगा वो इसकी और प्रिपरेशन स्ट्रेटजी के ऊपर लेकर आऊँगा कि किस तरह से और कौन से टॉपिक्स आपको ज़्यादा अच्छे से तैयार करना है। मेरा कहने का मतलब है कि जो मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक्स है वो आपको बताऊंगा कि कौन-कौन से टॉपिक्स से ज़्यादा सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं, ताकि आपको फालतू का कचरा ना पढ़ना पड़े। और आज के ज़माने में अगर आप पूरा सिलेबस लेकर बैठ जाओगे तो आप एग्ज़ाम करेक्ट नहीं कर पाओगे, क्योंकि सिलेबस ज़्यादा होता है और एग्ज़ाम में कम पूछा जाता है, टाइम भी कम दिया जाता है। तो ऐसे में आपको ज़रूरत है स्मार्ट तरीके से स्टडी करने की। बहुत सारी चीज़ें मैंने आपको समझाने की कोशिश की है, I hope आपको समझ में आई होगी। अगर समझ में आई है तो लाइक कर देना और मुझे कमेंट में ज़रूर बताना कि आप इस एग्ज़ाम के लिए डेडिकेशन के साथ जा रहे हैं या फिर आप इसको हल्के में ले रहे हैं, कमेंट ज़रूर करना। और बाकी दोस्तों नेक्स्ट वीडियो सेशन में मैं आपको और इसके बारे में डिटेल से बताऊंगा। जो बच्चे NSIT या फिर कह सकता हूं NSUT की तैयारी कर रहे हैं, वो अगर चाहते हैं तो मैं उनके लिए और वीडियो सेशन लेकर आ जाऊंगा, लेकिन इसके लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करना है, आपको डेडिकेशन दिखाना है, ताकि मेरा भी मन बने कि हाँ इन बच्चों के लिए मैं कुछ कर पाऊँ। देखिए 60,000 ही टोटल लोग हैं, तो हर कोई इसकी तैयारी आपको नहीं करवाएगा। क्या होता है दोस्तों, बड़ी कोचिंग होती है, बड़े प्लेटफॉर्म होते हैं, वो भीड़ की तरफ ज़्यादा जाते हैं। उनको पता है कि पचास साठ हज़ार में अपना कुछ भी नहीं होने वाला है, तो वो लोग अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते हैं। तो छोटे जो एग्ज़ाम होते हैं या कम फॉर्म भरे जाते हैं जिस एग्ज़ाम के लिए, वहाँ पर वो लोग तैयारी नहीं करवाते। यहाँ तो साठ हज़ार टोटल है, LDC स्टेनो सब के मिलाकर, तो कोई इसकी तैयारी नहीं करवाता है। इसी वजह से मेरे पास में इसके ज़्यादा इंस्टाग्राम पर मैसेज आ रहे हैं कि सर आप प्लीज़ तैयारी करवा दीजिए, बहुत ज़्यादा लोग ये उम्मीद किए बैठे हैं कि कोई उनको तैयारी करवाए। कहीं पर भी इसका आपको स्टडी मटेरियल भी नहीं मिलेगा, सेपरेट आपको बुक भी इसकी कहीं पर भी नहीं मिलेगी। कोई टेंशन वाली बात नहीं है, मैं आपको बताऊंगा कहाँ से आपको क्वांट तैयार करना है, कहाँ से आपको इंग्लिश तैयार करना है, कहाँ से आपको रीजनिंग तैयार करना है, ये सब चीज़ें मैं आपको डिटेल से बताऊंगा। वैसे मैंने आपको दो सब्जेक्ट के बारे में तो बता ही दिया है। कंप्यूटर आप इस ज्ञान कोश से प्रिपेयर कर सकते हो, Statics एंड Current Affairs आप इस बुक से परचेज कर, सॉरी तैयार कर सकते हो परचेज करके, ठीक है। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो सेशन में, तब तक के लिए सभी को जय हिंद।